रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह आज तेलंगाना दौरे पर हैं। मंत्री जी ने तेलंगाना में करीमनगर ज़िले की हुजूराबाद में एक रैली को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव यानी कि केसीआर पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि केसीआर के नेतृत्व में तेलंगाना में विकास सिर्फ़ लिमिटेड ही नहीं, प्राइवेट लिमिटेड है। यहाँ सरकार में उनके परिवार का हस्तक्षेप देखा जा सकता है। उन्होंने आगे कहा कि जनता ने आपको मुख्यमंत्री चुना है, आपके परिवार को नहीं। मैं आपके परिवार के किसी भी सदस्य पर आरोप लगाना नहीं चाहता। मैं सभी का सम्मान करता हूं, लेकिन सरकार आपको चलानी है। इस समय पूरा परिवार सरकार चला रहा है। आगे कई अन्य बातें भी मंत्री जी ने कही, लेकिन इस भारी सभा में इन आरोपों को सुनने के लिए सिर्फ़ खाली कुर्सियाँ देखने को मिली। जी हाँ, आपको बता दें, राजनाथ सिंह बीजेपी के रक्षा मंत्री और मंत्रिमंडल के एक कद्दावर नेता तेलंगाना दौरे पर जाते हैं, रैली को संबोधित करते हैं और एक बड़े तादाद में उस सभा की कुर्सियाँ जो है वो खाली मिलती हैं। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक वीडियो तेज़ी से वायरल हो रही है। इस वीडियो में ये साफ़ तौर पर देखा जा सकता है कि कैसे राजनाथ सिंह के रैली के दौरान लगभग आधी से ज़्यादा कुर्सियाँ खाली हैं। ऐसे में चुनाव प्रचार के समय कुर्सियों का इतनी तादाद में खाली रहना उस पार्टी के दिखाता है कि क्या हाल है आने वाले चुनाव में, जनता का क्या फैसला रहने वाला है, यह साफ़ तौर पर इस वीडियो में देखा जा सकता है। एक तरफ़ बीजेपी के कई नेताओं का बयान ये आता है कि हम पाँचों राज्यों में अपनी सरकार बनाएँगे, लेकिन वहीं दूसरी तरफ़ कुर्सियों का इतने भारी मात्रा में खाली रहना, सम्मेलन में लोगों का ना आना सरकार की स्थिति को दिखाता है। हालाँकि ये पहली बार नहीं है, आज से दो तीन दिन पहले ही हमने आपको दिखाया था कि किस तरह से उत्तर प्रदेश के अमेठी में स्मृति ईरानी के इलाके में प्रधानमंत्री खेलो समारोह का समापन कार्यक्रम था, जिसमें प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी आए थे। उस सम्मेलन में भी ऐसी ही कुछ हाल देखने को मिला था कि कैसे आधी से ज़्यादा कुर्सियाँ खाली पड़ी थी। यहाँ तक कि उस सम्मेलन में हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी वर्चुअल माध्यम से जुड़े हुए थे, लेकिन इसके बावजूद सभा में खाली कुर्सियाँ गिने चुने लोग ही देखने को मिले। ऐसे में जब किसी पार्टी के बड़े-बड़े कद्दावर नेताओं का सम्मेलन हो रहा हो, रैली निकल रही हो और अपनी पार्टी के प्रचार प्रसार में पूरी नेता नगरी जुटी हुई हो, तब इन कुर्सियों का कुछ यूँ खालीपन देखकर बीजेपी का हाल जो है वो साफ़ नज़र आ रहा है। आपकी क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें।